आज हम बनाने जा रहे हैं Veg मोमो। तो इसे हम दो स्टेप में बनाएंगे। सबसे पहले वेजिटेबल्स को फ्राई करेंगे और उसके बाद एक बार बंधा को अलग से फ्राई करेंगे, उसके बाद मिक्स करेंगे।
आज बनाने जा रहे हैं Veg मोमो, तो देखते हैं स्टफ़ कैसे बनाते हैं, क्या क्या चाहिए होगा हमें Veg मोमो का स्टफ़ बनाने के लिए।
ये हमारा लेमन जूस हुआ, वाइट सॉल्ट हुआ, गार्लिक पेस्ट हुआ, विनेगर हुआ, गोलकी पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि, और ये बारीक चॉप्ड कटा हुआ लहसुन और सोया सॉस और बारीक कटा हुआ चिली, ग्रीन चिली। ये गाजर है बारीक रंधा हुआ, ये रेड कैप्सिकम और ग्रीन कैप्सिकम है, आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। ये धनिया पत्ता हुआ और बारीक कटा हुआ प्याज है, और ये बंधा का हमने मिक्सर से निकाला हुआ पेस्ट टाइप का है वो। स्टफ को फ्राई करने के लिए हमने कढ़ाई में तेल डाला है, बारी बारी से उसमें मटेरियल डालते जाएंगे। सबसे पहले हम लहसुन का टुकड़ा डालेंगे। इसे हम थोड़ा सा रेडिश करेंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा ही करना है हमें इसे। अब इसमें हम लहसुन का पेस्ट डालेंगे और गार्लिक का पेस्ट। अब इसमें हम ग्रीन चिल्ली कटा हुआ डालेंगे और इसे हम अच्छे से चलाएंगे। अभी थोड़ा सा इसे फ्राई करेंगे। अब इसमें हम गोलकी पाउडर डालेंगे अपने स्वाद अनुसार, क्योंकि तीखा ऑप्शनल है ये। हम इसमें कटे हुए बारीक प्याज डालेंगे। हमारा प्याज फ्राई हो चुका है, हमें ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस इसमें हमें भपाना है, यानी कि कच्चापन दूर करना है इसका। अब इसमें हम गाजर डालेंगे बारीक कटे हुए। आंच तेज रखेंगे और चलाते रहेंगे। अब हम शिमला मिर्च डालेंगे, जो कि रेड और ग्रीन दोनों है हमारे पास, तो हमने दोनों डाला है यहाँ पे। अब इसमें हम एक चम्मच सोया सॉस डालेंगे और इसमें हम एक चम्मच लेमन जूस डालेंगे। आप चाहें तो विनेगर भी डाल सकते हैं। तदनुसार हम नमक डालेंगे इसे। लास्ट में नमक हमने इसलिए डाला है कि ताकि पानी ना छोड़े ये। बंदा को हम सिंपली तेल में डाल के फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा, पाँच मिनट पाँच मिनट तक तेज आंच में। बंदा हमारा फ्राई हो चुका है, तो अब हम इसमें बाकी जो मटेरियल था हमारा वेजिटेबल्स, उसको अब इसमें मिक्स करेंगे। ये हमारा Veg मोमो का स्टफ़ है जो कि तैयार हो गया, तो अब हम इसे मोमो में फिल करेंगे। Veg मोमो के लिए जो बेला था हमने उसमें अब स्टफ़ करेंगे अपना कुछ इस तरह से, और इसे हम इस तरह से बांधेंगे और उसे ज्वाइन कर देंगे और उसे रोल कर देंगे ट्विस्ट।
हमने मोमो को तैयार कर लिया है, काफ़ी सारा डिज़ाइन दिया है। आप भी अपने हिसाब से कुछ डिज़ाइन दे सकते हैं और उसी हिसाब से स्टफ बने। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। तो अब मोमो को स्टीम करने के लिए हम देखते हैं कि क्या करते हैं। तो हम सबसे पहले एक पतीला लेंगे कुछ इस तरह छोटा साइज़ का, आप अपने हिसाब से जिस तरह जिस क्वांटिटी में मोमो बनाए उस हिसाब से। तो उसके बाद इसमें हम दो और चीज़ चाहिए होगा, एक स्टैंड जिस पे आप पतीला रख सक रखते हैं और एक सब्जी झाँकते हैं जिससे ये। तो सबसे पहले पानी के अंदर ये पती इसको डाल देंगे स्टैंड को, और उसके बाद इस पतीले को इसके ऊपर रख देंगे। गैस ऑन कर लेंगे और उसके बाद इस पतीले के ऊपर हम मोमो रख देंगे। जैसे कि देख रहे हैं हमारा जगह फुल हो गया, अभी और बचे हुए थे मोमो। तो अब हम क्या करेंगे, एक छोटा सा कटोरी रखेंगे इसके ऊपर बीच में, और उसके ऊपर फिर से एक और झाँकने वाला उसके ऊपर रख देंगे। उसके बाद फिर से मोमो रखेंगे इसके ऊपर। सारा मोमो हट गया अब हमारा इसमें। तो अब हम इसे कवर कर देंगे ढक्कन से अच्छे से, ये स्टीम होगा। आँच को हम सिम कर देंगे धीमा, अभी धीरे धीरे पकेगा स्टीम होके। लगभग दस मिनट हो गया तो हम एक बार चेक कर लेंगे। तो देखते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मोमो को हम कैसे समझेंगे कि मोमो हमारा पका है कि नहीं। जब आ, आपका मोमो स्टीम हो जाएगा, पक जाएगा, तो उसको उसमें ट्रांसपेरेंट आपको स्टफ जो होगा अंदर का फीलिंग वो दिखना शुरू हो जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ये हल्का हल्का दिख रहा है, तो अभी प्रॉपर नहीं दिखा है। जब इस ट्रांसपेरेंट हो जाएगा अच्छे से तो इसका अंदर समझ जाइए आपका मोमो पक चुका है। तो इसे हम वापस ढक देंगे। करीबन हमने बीस मिनट तक पकाया इसे धीमी आंच पे, तो हमारा मोमो पक चुका है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। ध्यान रखेंगे कि हम मोमो स्टीम गर्म ही खाते हैं, तो हम इसे निकाल के प्लेट में सर्व करेंगे। हमने मोमो को सर्व किया है मेयोनीज़ के साथ, वाइट मेयोनीज़ जो कि हमने घर में बनाया है। इसका भी वीडियो होगा हमारे चैनल पे। और ये चटनी है जो कि इसका भी वीडियो होगा हमारे चैनल पे, मोमो चटनी।